दोस्तों, आप स्पेस के बारे में तो बहुत कुछ जानते होंगे, लेकिन आपको पता है कि पृथ्वी पर महासागर में क्या-क्या राज छुपे हैं? क्या आपको पता है कि समुद्र में कौन-कौन से जीव रहते हैं? और दोस्तों, आपको पता है कि समुद्र में वैज्ञानिकों के द्वारा सबसे गहराई पर खोजी गई जगह कौन सी है? नहीं ना? तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको समुद्र की कितनी गहराई पर कौन-कौन से जीव रहते हैं और समुद्र की गहराई कितनी है वो बताएंगे। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपको एक रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो ज़रूर कर ले। सबसे पहले हम समुद्र की गहराई को जानने के लिए इसके सरफेस से शुरुआत करते हैं। सरफेस के अंदर 40 मीटर की गहराई के अंदर आमतौर पर लोग स्कूबा डाइविंग कर सकते हैं, पर इसके आगे 93 मीटर की गहराई पर फेमस ब्रिटिश शिप लुसिटानिया का मलबा मिला था, जो 1950 में डूब गई थी। उसके थोड़े से आगे यानी कि 100 मीटर की गहराई डाइवर्स के लिए डेंजरस हो सकती है, क्योंकि यहाँ पर पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा होता है कि उसमें अपनी बॉडी के कई भाग काम करना बंद कर देते हैं। लेकिन ऑस्ट्रेलिया के मशहूर फ्री डाइवर हर्बर्ट नीट्स एक लौटे इंसान है जिन्होंने 214 मीटर की गहराई तक डाइव करके वर्ल्ड रिकॉर्ड किया था। लेकिन दोस्तों, हैरान करने वाली बात तो ये है कि उन्होंने ये रिकॉर्ड सिर्फ एक सांस में बनाया था और इस रिकॉर्ड की वजह से आज दुनिया इनको the deepest man on the earth के नाम से जानती है। लेकिन इनका रिकॉर्ड ज़्यादा समय तक नहीं रहा। दोस्तों, इजिप्ट के रहने वाले अहमद गब्बर ने 332 मीटर की गहराई में स्कूबा डाइविंग करके वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल किया और अपना नाम Guinness book of world record में दर्ज कराया। और दोस्तों, इसके आगे 442 मीटर की गहराई पर जाए तो समुद्र की गहराई न्यूयॉर्क में स्थित एम्पायर स्टेट बिल्डिंग की ऊंचाई जितना गहरा है, यानी कि यह गहराई पर एम्पायर स्टेट बिल्डिंग भी डूब जाएगी। इससे थोड़ा और 500 मीटर की गहराई तक जाए तो यह लेवल है जहां पर दुनिया का सबसे बड़ा जीव यानी कि ब्लू व्हेल डाइव कर सकती है। ब्लू व्हेल का वजन 1,50,000 केजी तक होता है और समुद्र में ब्लू व्हेल ही एक ऐसा जीव है जो समुद्र में 500 मीटर तक की डाइव लगाकर इस लेवल तक जा सकती है। यहाँ से आगे 535 मीटर की गहराई पर पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि इंसान सहन नहीं कर पाएगा। ऐसा लगेगा कि इनके ऊपर एक कार गिरी हो। लेकिन दोस्तों, हैरान कर देने वाली बात तो ये है कि समुद्र की इतनी गहराई में भी ऐसे कई जीव पाए जाते हैं जो यहाँ भी डाइव कर सकते हैं। एम्परर पेंगुइन ऐसा जीव है जो कि इतना प्रेशर भी बर्दाश्त कर सकता है और आराम से उसमें डाइव लगा सकता है। इसके और नीचे जाया जाए तो यानी कि 830 मीटर की गहराई तक दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा का टोच पाया जाएगा। अगर उसको उल्टा करके समुद्र में डाला जाए तो डूब जाएगा। दोस्तों, आप समझ सकते हैं कि यह कितना गहरा है।
और यह समुद्र का वह पॉइंट है जहां तक सूरज की रोशनी पहुंच सकती है। यहाँ से नीचे करीब 1000 मीटर की गहराई के विस्तार को स्केरी जोन से जाना जाता है, क्योंकि इसके आगे सूरज की रोशनी नहीं पहुंचती, यानी कि पूरा अंधेरा होता है। इसके थोड़े नीचे यानी कि 1280 मीटर की गहराई पर समुद्री कछुए पाए जाते हैं, जिनको लेदरबैक सी टर्टल यानी कि लेदरबैक कछुए के नाम से जाना जाता है। ये दुनिया में मौजूद सभी समुद्री कछुओं के मुताबिक बहुत बड़े होते हैं और उनका वजन करीब 700 केजी तक होता है। इससे भी और नीचे यानी 2000 मीटर की गहराई में जाने पर कई तरह के रोचक समुद्र जीव पाए जाते हैं। यहाँ पर एक ऐसी फिश पाई जाती है जिसको कुदरत ने ही टॉर्च दे रखी है। जी हाँ दोस्तों, इसे लाइट फिश के नाम से जाना जाता है। इसके ऊपर लगे टॉर्च के कारण इतने अंधेरे में भी इसे रास्ता देखने और शिकार करने में मदद मिलती है। थोड़ा और आगे जाए यानी 2250 मीटर की गहराई पर हमें स्पर्म व्हेल देखने को मिलती है। दोस्तों आपको बता दूं कि ये स्पर्म व्हेल की उल्टी बहुत कीमती होती है। उस उल्टी से परफ्यूम और महंगी दवाइयाँ बनाई जाती है। इससे भी और अधिक गहराई यानी 3800 मीटर पर फेमस जहाज जिसे टाइटैनिक के नाम से जाना जाता था, उसका मलबा मौजूद है। दोस्तों यह तो बस शुरुआत है। इससे 2000 मीटर और गहराई पर जाने पर यानी 4000 मीटर पर समुद्र का एब्सिसल जोन शुरू हो जाता है। यहाँ पर पानी का प्रेशर और भी बढ़ जाता है। और हैरानी की बात तो ये है कि यहाँ पर वाइपर फिश नाम की अजीबोगरीब प्रजाति पाई जाती है। इससे भी 2000 मीटर यानी कि 6000 मीटर की गहराई पर जाने पर हेडल जोन शुरू होता है। इस जोन में पानी का प्रेशर समुद्र की सरफेस के मुताबिक 1000 टाइम जितना बढ़ जाता है, यानी कि वाटर प्रेशर इतना ज़्यादा हो जाता है कि एक नॉर्मल बुलेट प्रूफ कार को एक ही झटके में फाड़ सकता है। अगर उससे भी 2500 मीटर अधिक यानी कि 8800 मीटर की गहराई पर जाने पर पानी का दबाव बहुत ज़्यादा हो जाता है। और अगर विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को उल्टा करके उसमें डुबाया जाए तो भी पूरा का पूरा उसमें डूब सकता है। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि यह कितना गहरा होगा। लेकिन इन समुद्रों की गहराई अभी भी खत्म नहीं हुई है। इन समुद्रों में और नीचे जाए तो करीब 10,972 मीटर की गहराई पर आपको समुद्र में रहने वाले कई जीवों की प्रजातियां देखने को मिल जाएगी। दोस्तों अब हम बात करते हैं समुद्र में वैज्ञानिकों के द्वारा सबसे गहराई पर शोधी गई जगह कौन सी है। दोस्तों 11,034 मीटर नीचे समुद्र में जो गहराई वैज्ञानिकों के द्वारा खोजी गई है इसे mariana trench कहा जाता है। ये जगह समुद्र में सबसे गहराई पर होने का दावा है। इसके नीचे अभी तक कोई भी इंसान गया नहीं है।
दोस्तों, यह पानी का प्रेशर इतना ज़्यादा है कि इतने प्रेशर से मनुष्य का फेफड़ा आसानी से फट जाएगा। दोस्तों, आपको बता दूं कि साल 2012 में कनाडा के फिल्म मेकर जेम्स कैमरून एक सबमरीन में सोलो ट्रिप पर इस गड्ढे तक पहुंचने के लिए 10,889 मीटर तक नीचे गए थे। उन्हें इसके लिए सबमरीन बनाने के लिए 60 साल का समय लगा था। mariana trench पे पहुंचे वैज्ञानिकों का कहना है कि समुद्र की गहराई में ऐसी प्रजातियां हो सकती है जो अभी तक खोजी भी नहीं गई है, और ये समुद्री भाग इतना विशाल है कि अभी तक उसकी केवल 10 से 15% हिस्से ही खोजे जा सके हैं। तो दोस्तों, आप समझ गए होंगे कि समुद्र कितना गहरा है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।